नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों को बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel the Manoj में। और आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके अकाउंट में जन धन अकाउंट में पैसे नहीं आए हैं तो कौन से तारीख को आने वाले हैं। अगर आपको पहला किस्त नहीं मिला है तो आप किस तरह से प्राप्त कर सकते हैं उन पैसे को। अगर आपको पहला किस्त मिल गया है तो सेकंड किस्त कौन तारीख को मिलने वाले हैं और कौन से तारीख को आप बैंक में जाएँगे ताकि आपको लौट कर आना ना पड़े और आप पैसे को आसानी से उठा सकते हैं और आप जितने भी सोशल डिस्टेंसिंग का पालन भी कर सकते हैं आसानी से। तो चलिए हम आपको बताने वाले हैं कि आप कौन से तारीख को जाएँगे, आपको श्योर पैसे मिल जाएँगे, आपके अकाउंट में आ जाएँगे जन धन अकाउंट के तहत। आपको पता होगा कि नरेंद्र मोदी ने ऐलान किए थे कि सभी महिलाओं के जन धन खाते में तीन महीने बैक टू बैक आपके अकाउंट में पाँच पाँच सौ रुपये तीन किस्तों में दिया जाएगा, पाँच पाँच सौ रुपये ये लॉकडाउन के तहत दिया जा रहा है और पहला किस्त सभी अकाउंट में आ चुके हैं और दूसरा किस्त अगर आपको नहीं मिला है तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। अगर आपका एक भी किस्त आपके बैंक अकाउंट में अभी तक नहीं आए हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। हम लास्ट में कुछ इन्फॉर्मेशन बताने वाले हैं जो आपके लिए बहुत मदद होगा और आप आसानी से उन पैसे को पैसे को प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम देखते हैं एक रिपोर्ट को और रिपोर्ट से पता करते हैं कि आखिर में कौन से तारीख को पैसे मिलने वाले हैं। तो यहाँ पे हम एक वेबसाइट वेबसाइट पे आ चुके हैं, आज तक की वेबसाइट पे, और यहाँ पे इसे देखते हैं और जानने का प्रयास करते हैं कि कौन से तारीख को अब पैसे मिलने वाले हैं। जन धन खाते में सोमवार से डाली जाएगी दूसरी किस्त, पैसा निकालने का ये है नियम। आपको क्या नियम है पैसे निकालने का हम बताने वाले हैं इस वीडियो में। और अगर आपके जन धन अकाउंट में पैसे नहीं आ रहे हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, हम कुछ इन्फॉर्मेशन आपको बताने वाले हैं। जैसे कि आज को आज आपको पता होगा कि आज सोमवार है और आज से ही सभी महिलाओं के जन धन अकाउंट में पैसे आने वाले हैं। महिला जन धन धारकों के खातों में पाँच सौ रुपये की सरकारी सहायता की दूसरी किस्त सोमवार से मिलनी शुरू हो जाएगी, यानी आज से। सरकार सोमवार से पाँच सौ रुपये की दूसरी किस्त डालने वाली है। ये किस्त महिला जनधन धारकों के अकाउंट में दी जाएगी। जैसे आपको पता होगा कि जितने भी महिलाओं के जन धन खाते हैं उसी के अकाउंट में पैसे आने वाले हैं, बाकी दूसरे अकाउंट में आपको नहीं मिलने वाले हैं। देश में कोरोना वायरस का संक्रमण बढ़ता जा रहा है। इस वायरस की वजह से देश में एक बार फिर लॉकडाउन बढ़ा दिया गया है। अब लॉकडाउन 17 मई तक के लिए लागू है। इस संकट के बीच केंद्र सरकार सोमवार से पाँच सौ रुपये की दूसरी किस्त डालने वाली है। ये किस्त महिला जनधन धारकों के अकाउंट में दी जाएगी। बता दें कि सरकार की ओर से गरीबों की मदद के लिए अप्रैल से तीन महीने तक हर माह पाँच सौ रुपये की मदद देने की घोषणा की गई थी। ये फैसला कोरोना संकट को देखते हुए लिया गया था। इसकी जानकारी देते हुए वित्तीय सेवा सचिव देवाशीष पांडा ने कहा कि लाभार्थियों को यह पैसा निकालने के लिए एक सारणी जारी की गई है, उसी के हिसाब से वे बैंक शाखा या ग्राहक सेवा केंद्र सीएसपी जाकर पैसा निकालें। इस पैसे को एटीएम से भी निकाला जा निकाला जा सकता है। देवाशीष पांडा ने कहा कि बैंक शाखाओं में भीड़ न जुटे, इसलिए इस राशि का हस्तांतरण पाँच दिनों की अवधि में किया जाएगा। इससे सामाजिक दूरी के निर्देशों का अनुपालन करने में मदद मिलेगी। तय सारणी के अनुसार ऐसे महिलाओं जिनके जनधन खातों का आखिरी अंक शून्य और एक है, उनके खातों में यह पैसा चार मई को डाला जाएगा, यानी आज ही उनके अकाउंट में पैसे आ जाएँगे, तो वो आसानी से पाँच तारीख को पैसे को निकाल सकते हैं। उनके खातों का आखिरी अंक दो और तीन है, वे पाँच मई को खा अपने खाते से पैसे निकाल सकती है। और यहाँ पे देखिए, वही छः छः मई को चार और पाँच अंतिम अंक और आठ मई को छः और सात अंकों की महिला लाभार्थियों के खातों में यह पैसा डाला जाएगा। जिन खाता धारकों के खातों का अंतिम अंक आठ और नौ है, उन्हें ग्यारह मई को यह पैसा मिलेगा। किसी आपात स्थिति में महिला धारक तत्काल यह पैसा निकाल सकेगी। ग्यारह मई के बाद के बाद वे सभी भी अपनी सुविधा यह पैसा निकाल सकेगी। इसका मतलब है कि ग्यारह मई के बाद आप पैसे को किसी भी दिन निकाल सकते हैं। अगर आपके बैंक अकाउंट का नंबर ज़ीरो या वन है अंतिम में, तो आप चार मई को पैसे निकाल सकते हैं। चार मई को आपके अकाउंट में पैसे आ जाएँगे। और दो और तीन है तो पाँच मई को आपको पैसे आ जाएँगे आपके अकाउंट में। और चार और पाँच है तो छः मई को, और छः और सात है तो आठ मई को, और आठ और नौ है तो ग्यारह मई को आपको पैसे मिल जाएँगे। अगर आप चाहते हैं कि आप लौट कर ना आएँ तो आप ग्यारह या बारह मई को जाएँ पैसे उठाने के लिए, आपके पैसे निश्चित ही मिल जाएँगे। तो चलिए देखते हैं, यहाँ से छोटा सा एक सारणी दिया हुआ, इस सारणी को देखते हैं। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज के अंतर्गत प्रधानमंत्री जन धन योजना के महिला लाभार्थियों के बैंक खातों में मई माह की पाँच सौ रुपये की किस्त भेजी जा रही है। वैसे तो आप सभी बैंकों से यह राशि कभी भी निकाल सकते हैं, लेकिन आपकी सुविधा के लिए बैंकों ने वितरण की प्रणाली बनाई है। यह बैंक खातों के आखिरी नंबर के अनुसार होगी। ग्यारह मई के बाद आप किसी भी दिन अपने बैंक से राशि निकाल सकेंगे। यह सारे कदम आपके स्वास्थ्य और कोरोना वायरस के आपको बचाने हेतु लिया जा रहे हैं, लिए जा रहे हैं। आपके पैसे बैंकों में पूरी तरह सुरक्षित है और लाभार्थियों के अनुरोध है कि समय सारणी का पालन करें, बैंकों में भीड़ ना करें और अपने और दूसरों से दूरी बनाए रखें। अपने मोहल्ले में स्थित एटीएम मशीन, पास के बैंक मित्र, सीएसपी इत्यादि से राशि लें और बैंकों में कम से कम जाएं। भारत सरकार के निर्देश अनुसार इस लॉकडाउन के दौरान एटीएम का इस्तेमाल पूर्णतः मुफ्त है। सावधान रहें, स्वस्थ रहें। थैंक यू दोस्तों, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो लेकर के। तब तक के लिए बाय।